एमसीडी चुनाव में अपने हार को देखकर बौखलाहट के कारण भारतीय जनता पार्टी वही हथकंडे फिर से अपनाना शुरू कर रही है, जो उन्होंने 2015 के चुनाव के पहले अपनाया था। आपको याद होगा कि शेर सिंह डागर के माध्यम से Aam Aadmi Party के विधायकों को खरीदने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी ने की थी। आपको याद होगा कि हमारे स्पीकर को चुनाव के पहले 2015 के विधानसभा चुनाव के पहले अपनी पार्टी में तोड़कर ले गए थे। इसी प्रकार से विनोद कुमार बिन्नी, अशोक चौहान, राजेश गर्ग एमएलए, सबको समय समय पर ये तोड़फोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया था। तो ये दिल्ली की जनता ने साबित कर दिया कि अगर बीजेपी Aam Aadmi Party को तोड़ने की कोशिश करेगी, Aam Aadmi Party को कमजोर करने की कोशिश करेगी, अरविंद केजरीवाल जी को कमजोर करने की कोशिश करेगी, तो जनता और मजबूती के साथ Aam Aadmi Party के साथ खड़ी होगी और 70 में से सड़सठ सीटें विधानसभा के चुनाव में Aam Aadmi Party की आई, जब ये हथकंडे, जब ये राजनीतिक हथकंडे बीजेपी अपना रही थी। भारतीय जनता पार्टी का लोकतंत्र में कोई यकीन नहीं है, जनतंत्र में यकीन नहीं है। वो सरकारें बर्खास्त करके और तोड़फोड़ करके राज चलाना चाहती है। अरुणाचल प्रदेश में हम लोगों ने देखा, उत्तराखंड में हम लोगों ने देखा, मणिपुर और गोवा में हमने देखा कि किस तरह से लोकतंत्र की हत्या करके वहां पर सरकारें गिराई गईं और सरकारें बनाई गईं। अब यही काम एमसीडी के चुनाव के ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली में शुरू किया है। हमारी सरकार को अस्थिर करने की कोशिश शुरू किया है, लेकिन इसका खामियाजा जनता अपने वोट की ताकत से एमसीडी के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सुनाएगी अपना फैसला और भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना उसी तरह से करना पड़ेगा जैसे 2015 में भाजपा हारी थी और तीन सीटों पर आई।
भनक भी नहीं लग पाई आपकी असेंबली यूनिट भी कहीं ना कहीं इन्फॉर्मेशन देने में नाकाम साबित हुई कि ऐसे टच में है।
अब इसके बहुत सारे अब इसके बहुत सारे कारण होंगे।
एक ही बैठक में थोड़ा ना हुआ होगा।
अब जब वो सामने आएंगे तो आपको बताएंगे।
आपको लगता है संजय जी आपको लगता है उन्होंने ये कहा कि
और भी राजनीतिक पार्टियों के बयान आ रहे हैं कि उनसे संपर्क में है कई विधायक।
कुछ और विधायक भी संपर्क में है आपके कांग्रेस और बीजेपी के?
उन्होंने ये भी कहा कि डिप्टी सीएम या सीएम से मुलाकात नहीं हो पाती विधायकों की तो उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, अब ऐसा है कि जब वहाँ लेके गए हैं तो विधायक को सामने करवा के क्या बुलवा रहे हैं, क्या कहवा रहे हैं, तो भाजपा वाले बता सकते हैं आपको ज़्यादा।